300 गुना से भी जादा, ग्रोथ हमें देखने को मिली है और 2022 में ये सबसे जादा डाउनलोड ओरों वाली एप बन चकी है, अब एक एंटी सोचल नेटवर्किंग अप, 15% लोगों ने अक्सेप्ट किया इस बात को भी हमारे पास कोई क्लोस फ्रेंड नहीं, तो दोस्तों आप तो क्या हमारे पास सिरफ यही solution है, relaxation के लिए, ऐसा लगता तो नहीं है, एक और solution निकल कर सामने आ रहा है जो 2022 की सबसे जादा डाउनलोड होने वरी एप बनती जा रही है, या कहलो बन चुकी है, बी रियल, तो क्या है बी रियल, जानते है आज इस वीडियो में उसी के बा तो यह आकड़ा और भी बढ़ेगा, ऐसा मानना है, तो हमारे पास social networking होने के बाव्योद भी, क्यों ऐसा हो रहा है थि हमारे पास कोई close friendly, actually में social networking का काम यही था, कि हम अपने friends बना सके, नए नए दोस्त बना सके, नए नए लोगों से मिल सके, तो क्या हम उस रास्ते से कही नहीं अलग निकल चुके हैं, ऐसा लगता है, so be real क्या है, be real का कहना है, be real एक ऐसी app है, जो social networking की authenticity को वापिस लेकी आएगी, मतलब एक anti-social networking app, आप इसे कह सकते हो, जो actually में social networking app है, लेकिन बहुत अलग, कैसे अलग है, so be real develop की गए थी 2020 में Mr. Alexis Barrett की तरफ से, जो GoPro के former employee थे, और 2022 में ये सबसे जादे डाउनलोड और में वाली app बन चकी, app store पे US में, और सिर्फ यूएस में ही नहीं, Germany, Australia और यॉरप की बहुत सारी countries में, ये सबसे जादे डाउनलोड और में वाली apps में से है, so be real एक बहुती simple interface के साथ आने वाली, एक social networking app है, जिसमें आपको दिन मे दो photos upload करने के लिए, मतलब जो भी आप कर रहे हैं, उस वक्त उसी वक्त आपने photo click करके upload करने है, कोई editing नहीं, कोई glamour नहीं, कोई makeup नहीं, कोई features नहीं, extra, कोई filters नहीं, so, sounds realistic, हाना, थोड़ा boring है, लेकिन life भी तो ऐसी है, fully boring, थोड़ी happening, so, और company का कहना है कि ये time randomly select नहीं कि जाता है, ये उनका कोई algorithm है, जो secret है, जिसकी हिसाफ से time को select किया जाता है, जिसन सिरफ इतना ही, जब आप the real app को download करेंगे, open करेंगे, तो आपको दो feeds मिलेगे, मतलब अपना account बनाने के बार, जिसमें एक feed होगा, आपके close friends का, जो भी आप friends से उसमें add करेंगे, जिसमें आ आप पोश्ट नहीं कर सकते हो, सिरफ दो फोटोस पोश्ट कर सकते हो, वो भी उनके time के मताबी, so आपको un-addited photo ही डालनी होगी है, लेकिन इसका फाइदा क्या है, इसका फाइदा है, आपको देखो, Instagram, Facebook, आज की date नहीं क्या बन चुक है, और भी जो social networking apps है, सब के सब एक glamour world बन चुका है, ठीक है, companies की लिए वो market बन चुका है, जहां पे वो आके अपने product sale कर सकते है, और लोगों के लिए it's just depression, ठीक है, बहुत सारे लोग डिप्रेस्ट होपे यह देखकर कि दूसरों की life कितनी ज्यादा happening है, so एक basic जो concept as social networking का वो खतम होता जा रहा है, जिसमें हम friends बनाना चाहा रहे थे, आजकल सिरफ लोग follow कर रहे है लोगों को एक दूसरे को, जो ज़्यादा glamorous दिख रहा है या shopping कर रहे है, basically, products देख रहे है, so social networking का basic जो authenticity थी वो खतम हो चुकी है, so be real का यही कहना है, कि यह boring जरूर है, लेकि real है, फिर भी यह लोगों को पसंद आ रह मतलब कि यह app आगे और grow करने वाली है, आधी भी 20 million downloads हो चुके है growably इसके, 10 million active users है, मतलब 10 million लोग रोज आपनी photos जो है, वो upload कर रहे है, इसका मतलब जगा आप account बनाएंगे, तो आपके पास 10 million इसका भी 10 में है लोग, ऐसा नहीं है कि आप सिरफ अपेले हो, लेकिन सब कु कुछ चीज़े हैं, जो मैं यहां पर पताना चाहूंगा, यह app basically एक idea पर depend करती है, कि आपने एक real photos upload करने हैं दिन में anytime, ठीक है, दो photos upload करने हैं, एक post basically, और यह एक ऐसा feature है, जो इसकी speciality है, और यह speciality कोई भी social networking app जो है, वो चुरा सकती है, ऐसे पहले भी उसका है, Instagram, हम सब जानते हैं, बहुत साथ, यह एक major point है, जो इसकी growth को रोग सकता है, उसके साथ में यह थोड़ी boring है, हाँ, real है, but boring है, तो क्या लोग इसके साथ जुड़े रहेंगे, कुछ कहा नहीं सकते हैं, उसके साथ में एक और दिक्कत है, Instagram की example के तोर पर मैं बोलता हूँ, Instagram जब आई यह काफी-काफी real है, और हम इसे enjoy करना चाहिए, तो आप account बना सकते हो, and मिलते हैं next video में, लेकिन जाने से पहले comment करके, मुझे जरूर बताइया, क्या आपको social networking में ऐसी apps पसंद है, और यह video, जिसमें आपको tech का अलग चहरा देखने को मिल रहा है, क्या आपको ऐसी video और इसके बारे में जुरूर शेयर करना मुझे आपको be real का concept कैसा लगा, मिलते हैं next video में, तब तब यह stay fit, stay healthy and stay connected, with gyan, bye